omshanti. 11 जनवरी के ईश्वरीय वरदान में आप सबका स्वागत है। परमपिता परमात्मा का अगर प्यार पाना है, जो कि कोई दुनिया वाला दे नहीं सकता, कोई वस्तु, कोई वैभव दे नहीं सकता, कितने भी आपको गिफ्ट्स मिल जाएं वो भी आपको प्यार जता नहीं सकते क्योंकि वो पुराने हो जाएंगे, नई चीज़ें नहीं निकल आएंगी। तो परमात्मा का जो प्यार है वो कभी पुराना नहीं होता, कभी बासी नहीं होता, कभी ठुकराया हुआ नहीं होता। परमात्मा का प्यार सदा ही पवित्र होता है, सदा ही बिल्कुल सदा काल के लिए होता है, कभी कभी नहीं, मतलबी वाला नहीं। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि देह भान से न्यारे बन। पाने का तरीका क्या है अब देखते हैं। देह भान से न्यारे बन, परमात्मा प्यार का अनुभव करने वाले कमल आसनधारी भव। कमल आसन ब्राह्मण आत्माओं के श्रेष्ठ स्थिति की निशानी है। जो कमल आसन है वो ब्राह्मण आत्माओं के श्रेष्ठ स्थिति की निशानी है। मतलब कि हम सारे गंदगी, सारी गंदगी वातावरण से हम न्यारे और प्यारे। लोग चाहे कीचड़ फेंकें, लोग चाहे अपशब्द बोलें, लोग चाहे गंदा बोलें, लोग चाहे अपवित्र बोलें, लेकिन हम हर चीज़ से न्यारे। ऐसी कमल आसनधारी आत्माएं इस देहभान से स्वतः न्यारी रहती हैं। उन्हें शरीर का भान अपनी तरफ आकर्षित नहीं करता। उन्हें शरीर का भान अपनी तरफ आकर्षित नहीं करता। फिजिकल कॉन्शियसनेस या फिजिकल अट्रैक्शन या फिजिकल चीज़ों से अट्रैक्शन या देह के पदार्थ, देह की वस्तुओं से अट्रैक्शन नहीं होता। जैसे ब्रह्मा बाप को चलते फिरते फरिश्ता रूप व देवता रूप सदा स्मृति में रहा, ऐसे नेचुरल देही अभिमानी स्थिति सदा रहे। इसको कहते हैं देह भान से न्यारे। तो अगर आप भी सोचें कुछ सेकंड के लिए, पाँच दस सेकंड के लिए सिर्फ आप सोचें इस समय कि आप एक फरिश्ता हैं, आपके मन के अंदर हमेशा पवित्र संकल्प हैं, अपवित्र कुछ हो ही नहीं सकता, क्योंकि आपके अंदर वो एनर्जी डेवलप करनी है ताकि आप आगे बढ़ते रहें। नहीं तो अगर आप अपवित्र संकल्प करेंगे, नेगेटिव सोचेंगे औरों के बारे में, तो आप खुद ही पीछे खींचते जाएंगे। तो परमात्मा कहते हैं कि ऐसा नेचुरल देही अभिमानी स्थिति सदा रहे कि आपको कोई फिजिकल लॉस या गेन हो जाए, आपको बहुत ज़्यादा अमीरी आ जाए, गरीबी आ जाए, लेकिन आपको इन चीज़ों से, जो देह के रिलेटेड चीज़ें, देह का भान है, हमने अपने आप को देह से कनेक्टेड करके अमीरी गरीबी जय पराजय है ना, ये सारी चीज़ों से हमने जो कनेक्ट किया हुआ अपने आप को या अपने मन की स्थिति को, उससे हमें डिसकनेक्ट करना है। परमात्मा ये चाहते हैं कि हम अशरीरी बन जाएं। शरीर का मन सिंपल यही है कि दुनिया में कोई भी चीज़ हो रही हो, लाभ हो हानि हो, जय पराजय हो, निंदा स्तुति हो, है ना, इन चीज़ों से हमें डिसकनेक्ट हो जाना है। तो हम अपने आप को आत्मा जब समझते हैं, निराकार समझते हैं, परमात्मा के बच्चे समझते हैं, कुछ समय के लिए खेल खेलने आए हैं, मेरा कुछ भी नहीं है, सब कुछ उनका है, तो वो ऑटोमेटिक होता है। अगर लॉस हुआ परमात्मा का हुआ, फायदा हुआ परमात्मा का हुआ। ऐसे नेचुरल देही अभिमानी स्थिति सदा रहे, इसको कहते हैं देह भान से न्यारे। ऐसे देह भान से न्यारे रहने वाले ही परमात्मा प्यारे बन जाते हैं। और यही सब कुछ हमें सिखाता है brahmakumaris में कि इसको करें कैसे, स्थिति तक पहुंचे कैसे। आप भी आकर के सीख सकते हैं। omshanti.